रह्मान इर्रहीम, अस्लाम अलेकुम डियर स्टूडेंट, आज मेगनेटिजम का एक बहुत एहम टोपिक है, जो है जो है, खाव तो कल्कुलेट लंडो जी फेक्टर वैडियू इस वेरी इंपोर्टन टोपिक से वन वी हैव तो कल्कुलेट मेगनेटिक मूमेट्स, in a मेगनेटिक बिहेवियर लाइक्परामेगनेटिजम डय मेगनेटिजम, फेरो फेरी मेगनेटिसम कोई भी आप मेगनेटिजम ले, तो इसमें अक्सरोकाट लंडो जी फेक्टर की वैल्यीू कल्कुलेट करना बहुत जादा important होती है उसके लिए हम देखें तो जो फार्मूला हमारे पास है वो बराबर है वन प्लस जे वन प्लस बाकी तमाम चीज़ लएदा है जे इंटु जे प्लस फन माइनस एल इंटु एल प्लस फन ओवर है टू जे इंटु जे प्लस फन यहां जे जो है यह स्पि स्पिन और्बिटल कप्लिंग है यहां पर अब स्की वैल्यू करने के लिए हम फॉर्मूला इस्तमाल करते हैं ऐसे इकल टू वन बार टू एंट एन यहां पर शो करते हैं नंबर ओफ अन पेर्ड अलेक्ट्रों अब यह कैसे पाता चला जी नंबर ओफ अन पेर्ड जो ML जो कॉंटम नंबर है M जो है उसकी समेशन करनी होती है उरको सम अप करना होता है J is equal to L plus minus S value होती है plus minus S का मतलब होता है कि आपके पास जो भी एटम दिया जाए उस में shells में जाके देखना है कि क्या वो more than half fill है या less than half fill है अगर more than half fill आता है तो plus लगाते है less than half fill आता है अजी जी की वैली दूजेज ही हमारे पास अभी जो आइन है वह है F 2Eng करना है मौलूम करना है इसकी वैली उसको F2 plus F2 mean iron 2 plus इसका मतलब है कि यहां से दो एलेक्टरोन iron के अंदर से क्या की हो चुके हैं वो गौन आउट हो चुके हैं वहां से जा चुके हैं इसका मतलब भी क्या बन चुके हैं आइंस बन चुके है तो उसके लिए हम सबसे पहले G-Factor मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले यह मालूम होना चाहिए कि electronic configuration किस तरह की जाती है किसी भी ions की या atoms की अगर हम देखें यहां पर तो अभी हमारे पास कौन सा आइटम है iron है तो उसके लिए हम जो formula हम इस्तमाल करते हैं बड़ा आसान सी जो values लेते हैं इनकी configuration लेने के लिए एक तो formula होता है कि आप shells को put करते हैं कि यह आपके पास है 1s2, 2s, 2p ऐसे formula दर्श का रहे होता है लेकिन इससे आसान जो है configuration वो यह है कि आप इसको इस pattern के तैट लिए लिए school, school, public school, public school, daily public school, daily public school और for daily public school, इस तरह for daily public school आता है इस यहाँ तक जब आप जाते हैं तो electronic configuration जो अभी तक items है उनका atomic number इनके अंदर आ जाता है उसी लिहाँ से जब हमने इसकी electronic configuration टी तो school, school किया 1s, 2s जहां जहां ऐसे हैं उसको value दे दे 1, 2, 3, 4, 5 6s, 7s उसके बाद P पे जाएंगा तो यह 2 पे शुरू हो जाएगा 2P, 3P, 4P 5P, 6P और अगर इस तरह आगे भी आजाता है तो 7P हो जाता है D पे जाएंगे तो उसकी value क्या आजाएगा 3D, 4D, 5D, 6D इस तरह F पे जाएगे तो 4F आजाएगा 4F और 5F electronic configuration आज़ेगी देखें चुके हमारे पास आरेंज जो है छोटा एटम है इसमें जो आटामिक नमबर है बिल्कु थोड़ा सी होता है जैसे 26 है तो उसके लिए हम configuration लिखते हैं तो यहां से अगर आप देखें तो इस state तक आपके पास 4 number of atoms हो जाते हैं इसको sum up करेंगे तो यहां से आपके पास 16 atom आ जाते हैं 16, sorry, electron आ जाते हैं 16 और 4 कितने हो जाते हैं 20 मजीद कितनी की जुरूँत है 26 की तो 26 बनाने के लिए आप देखें 16 यहां तक 16, 4, 20 इसका मतलब आप यहां पर जाते हैं ठीक है यहां पर जाते हैं तो इसका मतलब है D में 10 electron होते हैं लेकिन हमें कितने चाहिए है 6 है तो यहां पर यह मुकमल नहीं होगा फिर यह क्या बागी जितनी भी चीज़ें होंगी वो अजाफी होंगी वो यहां से क्या हो जाएंगी रिमूव हो जेंगी यह हमारे मकसद की नहीं है हमारे पास सिर्फ electronic configuration के आ चुकी है यहां तक बन चुकी है लेकिन अगर देखें तो हम इसकी electronic configuration जो लिखेंगे 1s, 2s, 1s, 2s, 2p, 3p, 2p, 2p, 3s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3p, 4s, 3p, 4s और 3d के electronic configuration लिखें लेकिन चुके यह आईन है इस 3 है, 2 है, 1 है, लेकिन जो 4 state पे जाते हैं तो वहां आपके पास सिर्फ-सिर्फ क्या है, S है, तो आप जब इसकी दो electron यहां से जाएंगे तो वो D में से नहीं जाएंगे, बलकि इसकी replacement होके D पहले आएज़ेगा, S बाद में चल जाएगा, क्योंकि S lower shell है, sub shell है, तो वहां स 2 electron क्या हो जाएंगे, जब 2 electron उड़ेंगे, इसका मतलब S मुकमल क्या हो जाएगा, यहां से खतम हो जाएगा, जैसे ही S खतम हुआ, तो अब इसका मतलब यह है, कि आखर में जो हमारे पास unfilled, यहां थोड़ा सा जो electronic जिसमें electron आ सकते हैं, वो कौन सा चैल है, 3D 6 है, तो 3D 6 दे खतरी है, वहां से L की धाल की तरग की निकलाएगी, 2, क्योंके L होता है, N-1, L बराबर किसके होता है, N-1, Тоis में से 2 करदेंगे, M-L कumin sí, क्या होता है, M-L ऑर होता है, M-L व्राबर होता है, Plus-L की धाल की, L की वैए यहां पर किया है अन पेर्ड एलेक्ट्रोन है तो यहां से हमें पता चल देगा कि अन पेर्ड एलेक्ट्रोन कैसे आते हैं अब हमारे पास ml की वैल्यू 5 है तो 5 हमने configuration बनाई जिसमें एक वैल्यू को प्लस 2 दिया प्लस 1, 0, माइनस 1 और माइनस 2 और टोटल इसमें अभी हमारे पास electron कितनी है 6 है तो पहला electron रखा दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा जो छटा बटेगा वो क्या आजएगा पहले में क्यूंके polyparamagnetism के तहट दो electron जो है with opposite spin एक ही state में क्या हो सकते है वो रह सकते है तो यहां पर आगया है अब देखें जो जिनके पास दूसरा electron नहीं है वो किया है unpaired है तो total unpaired electron कितने है 1, 2, 3 और 4 तो वहां हमने n की value 4 put की तो 4 by 2 आपके पास spin कितनी आगी 2 है इसके बाद L निकालने के लिए आप ml की क्या करते हैं summation उसके ओपर लगाते हैं plus करते हैं इसमें 2 electron थे तो हमने इसको 2 से multiply कर दिया यह answer है इसमें एक electron था एक से multiply प्लस कर दिया इसमें एक त्वा से multiply करके plus कर दिया इसमें भी एक था one से multiply कियreno से multiply कियो है तमाम को जब add किया तो हमारे पास value कितनी नहीं है इसका मतलब o की value कितनी है 2 और J is equal to L plus S यह हमें कैसे पता चला कि यहां पर L प्लस आएगा चुपके देखें यहां पर 3D 6 है D में जादा से जादा एटम्स जो अलेक्टरोन जो आ सकते हैं वो कितनी होते हैं 10 होते हैं तो यहां पर अभी कितने अलेक्टरोन है 6 है इसका मतलब यह मोर देन हाफ है हाफ से जादा है 6 तो जिसकी वज़ा से यहां पर क्या आया है L प्लस आया है अगर फर्ज का लेते हैं यहां पर 3D 3 होता तो उस वक्त यहां पर प्लस नहीं आना था फिर यहां पर क्या होना था 2 plus 1 3 L की value 2 2 plus 1 3 इस तरह over में 2 j j plus 1 था तो 2 j की value रखी 4 j plus 1 तो 4 plus 1 5 आ गया देखें यहां पर यह पूरे का पूरा factor विलकुल एक जैसे ही है यह factor plus minus होने की वैसे cut गया 1 की जगा 1 आ गया 4 5 20 20 लिक दिया यह भी 4 5 20 आ जाएगा तो यह g factor की value है for iron 2 plus ions के लिए जी अगर आपको यहां से किसी भी चीज की समय नहीं आई तो आप नीचे comments में हमसे इसके मतलब कोई भी question पूछ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like के रिए comment कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बैल आइक की कमरा ना दुबाना ना बोली है शुक्रिया